टॉपिक को समझने के लिए वीडियो को पूरा देखें और वीडियो लेक्चर देखने के बाद प्रैक्टिस जरूर करें। हेलो गाइस, मैं हूं दीपक और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल MAGNET ACCOUNTING पर। गाइज, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Sale Voucher के बारे में। Sale Voucher क्या है और कैसे Sale Voucher में एंट्रीज को रिकॉर्ड किया जाता है, जानेंगे पूरी डिटेल के साथ। तो इस लेक्चर के अंदर हम सिर्फ Sale Voucher की नॉर्मल एंट्रीज को रिकॉर्ड करना सीखेंगे। GST सेल एंट्रीज को कैसे रिकॉर्ड किया जाता है, GST कैसे कैलकुलेट होता है, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Sale Voucher की। Sale Voucher क्या है? जब भी हम बिजनेस में माल यानी कि गुड्स को सेल करते हैं, चाहे कैश में करें या क्रेडिट में, तो उन एंट्रीज को Sale Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। बिजनेस का मेन काम होता है गुड्स को परचेज करके उसे प्रॉफिट में सेल करना। अगर कोई बिजनेस मैन्युफैक्चर है तो कच्चे माल को फिनिश गुड में कन्वर्ट करके उसे सेल करता है। तो जब भी हम सेल करते हैं गुड्स को, तो कस्टमर को हमें गुड्स के साथ साथ सेल का बिल भी देना होता है। तो कैसे Sale Voucher के अंदर entry को रिकॉर्ड किया जाता है और सेल बिल कैसे दिया जाता है टैली से, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो, तो सबसे पहले टैली को ओपन करना है, वाउचर में जाना है, उसके बाद Sale Voucher को ओपन करना है। Sale Voucher को ओपन करने के लिए F8 को प्रेस करेंगे या फिर माउस की हेल्प से Sale Voucher के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो Sale Voucher हमारा ओपन हो जाएगा और जो Sale Voucher है कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में बताया था कि जो परचेज Sale Voucher होते हैं उनके अलग अलग मोड दिए होते हैं टैली में, जैसे item invoice mode, accounting voucher, as voucher mode. तो ज़रूरत के हिसाब से हम इन मोड का यूज करते हैं। तो अगर हम स्टॉक मेंटेन करते हैं तो हमें आइटम इनवॉइस मोड का यूज करता होता है, और अगर हम स्टॉक मेंटेन नहीं करते तो आइटम इनवॉइस की जगह पर हम अकाउंटिंग इनवॉइस या एज वाउचर का यूज करते हैं। तो हमारे पास कुछ एग्जाम्पल है जिनकी हेल्प से हम सीखेंगे Sale Voucher को रिकॉर्ड करना। तो पहला एग्जाम्पल है दो चार बीस को हमने कस्टमर ए को चालीस बैग सेल किए हैं छः सौ रुपये के हिसाब से, वो भी उधार पर। तो हम जब आइटम सेल कर रहे हैं तो Sale Voucher में एंट्रीज को रिकॉर्ड करेंगे, और आइटम वाइज हम सेल कर रहे हैं तो आइटम इनवॉइस मोड के अंदर हम एंट्रीज को रिकॉर्ड करेंगे। तो Sale Voucher में जाने के बाद कंट्रोल एच को हम प्रेस करेंगे। कंट्रोल एच प्रेस करने के बाद हमारे पास कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे शुरू हो चुके हैं। ये सब मोड है, इस मोड में से हमें कौन सा चाहिए हम उसको सिलेक्ट करेंगे। तो हम आइटम वाइज सेल कर रहे हैं तो हम आइटम इनवॉइस मोड को सिलेक्ट करेंगे और एंटर एंटर से प्रेस करेंगे तो हमारा आइटम इनवॉइस मोड ओपन हो जाएगा। उसके बाद F2 से डेट चेंज करेंगे, यहाँ पार्टी में नेम डालेंगे। पार्टी नेम में आएगा कस्टमर का नाम जिनको हमने माल बेचा है, तो यहाँ पर कस्टमर ए का नाम यहाँ पर डालूंगा। तो अल्ट सी से मैं लेजर क्रिएट कर लेता हूँ कस्टमर ए।
कस्टमर हमारा क्या है, डेटर है, क्योंकि हमने उसको उधार में माल बेचा है तो इसको हम सन्ड्री डेटर ग्रुप के अंदर रखेंगे। उस, उसके बाद हम इसकी पूरी डिटेल भर देंगे, एड्रेस कहाँ का है, फ़ोन नंबर, स्टेट, जितना भी डिटेल हम देंगे इसके अंदर वो सारे की सारी बिल के अंदर आएगी। उसके बाद हम एंटर एंटर से सेव करेंगे। सेव करने के बाद यहाँ टैली हमसे और डिटेल मांग रहा है, जैसे dispatch detail, order detail, export detail. तो अगर आप चाहें तो इसे भर सकते हैं, अदरवाइज एंटर एंटर से इसे सेव करेंगे या शॉर्टकट की कंट्रोल ए से भी हम इसको सेव कर सकते हैं। उसके बाद पार्टी की डिटेल हमें टैली पूछ रहा है, तो अगर हमने लेजर क्रिएट करते वक्त डिटेल डाली है वो टैली ऑटोमेटिक इसके अंदर उठा लेगा, अदरवाइज आप इसमें मैनुअल भी भर सकते हैं। उसके बाद हमने एंटर एंटर से सेव कर लेना है। अब सेल लेजर के अंदर हम सेल को सिलेक्ट करेंगे। जो सेल लेजर है जो हमने क्रिएट किया है उसको हम सेल ग्रुप के अंदर ही रखेंगे। उसके बाद आइटम को सिलेक्ट करना है, सिंपल बैग, यहाँ पर पीसी डालने हैं जितनी हमने सेल किया है, यहाँ पर रेट और एंटर प्रेस करना है। तो जैसे ही हम एंटर प्रेस करते हैं तो टोटल अमाउंट ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसके बाद अगर हमने कोई और प्रोडक्ट इसको बेचा है तो यहाँ पर डाल देंगे, अदरवाइज एंटर हमने प्रेस करना है। एंटर एंटर से इस बिल को हम सेव कर लेंगे। नरेशन चाहें तो हम सेल की डिटेल नरेशन के अंदर डाल सकते हैं, अदरवाइज एंटर एंटर से इसको सेव कर लेंगे। तो ये बिल हमारा सेव हो चुका है। अगर इस बिल का हमने प्रिंट लेना है तो प्रिंट लेने के लिए हमें इस entry को वापस ओपन करना होगा। तो कीबोर्ड की हेल्प से हम पेज अप प्रेस करेंगे। पेज अप शॉर्टकट की है जिसकी हेल्प से हम अपने एंट्रीज को वापस ला सकते हैं। उसके बाद अल्ट पी प्रेस करेंगे। अल्ट पी को जैसे ही हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पर प्रिंट के ऑप्शन पर हम आ जाएंगे। अब हम एंटर प्रेस करेंगे। तो अगर हमने प्रिंट सीधा निकालना है तो हम सीधा प्रिंट पर क्लिक करेंगे, या फिर हमें प्रिंट निकालने से पहले प्रिंट को देखना चाहते हैं यानी कि प्रीव्यू करना चाहते हैं तो हम प्रिंट प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। इसकी शॉर्टकट की है आई, या तो हम इस पर क्लिक कर सकते हैं या फिर आई प्रेस करेंगे तो प्रिंट प्रीव्यू हमारा ओपन हो जाएगा। तो जो बिल हमने रिकॉर्ड किया है Sale Voucher के अंदर वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा और ऐसा प्रिंट हमारा निकल के आएगा। तो चलिए इसको मैं सेव कर लेता हूँ। एस्केप से इसको बंद करके एंटर एंटर से इस entry को दोबारा हमने सेव कर लिया है। तो नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा, कस्टमर बी को हमने 100 सिंपल बैग बेचे हैं 600 के हिसाब से और 50 बैग बेचे हैं डिजाइन वाले 700 के हिसाब से, वो भी कैश में। तो जब हम नगद में माल सेल करेंगे तो पार्टी नेम में हम कैश अकाउंट को डालेंगे। तो यहाँ पर पार्टी नेम कैश अकाउंट आ जाएगा। उसके बाद डिस्पैच डिटेल हमने डालनी है तो हम डाल सकते हैं, अदरवाइज एंटर एंटर से हम सेव कर लेंगे। उसके बाद हमें पार्टी की डिटेल टैली मांग रहा है, तो यहाँ पर अगर हमने लेजर क्रिएट किया हुआ है तो हम सीधा लेजर को सिलेक्ट कर लेंगे। बाकी जैसे ही लेजर को सिलेक्ट करेंगे सारी डिटेल टैली ऑटोमेटिक चक लेगा। तो अब यहाँ पर हमने बी का लेजर क्रिएट नहीं किया हुआ, मैं चाहता हूँ कि बिल के अंदर मैं पार्टी का नाम डालूँ, तो सिंपल मैं टाइप कर दूंगा कस्टमर बी। तो टैली हमसे पूछ रहा है यहाँ पर क्या ये न्यू पार्टी है, तो मैं कहूँगा हाँ ये न्यू पार्टी है। तो जैसे एंटर प्रेस किया है तो यहाँ पर इसने तो इसने डिटेल को सिलेक्ट कर लिया है। ये जो पार्टी मैंने डाली है वो सिर्फ डिटेल के लिए डाली गई है, इसका कोई लेजर टैली में क्रिएट नहीं हुआ है। उसके बाद सेल लेजर को सिलेक्ट करना है, सेल को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपने और डिटेल डालनी है बिल के अंदर तो हम ये मोर डिटेल ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जो डिटेल हम डालना चाहते हैं वो डिटेल डाल सकते हैं, जैसे कि नरेशन हो गया, रेफरेंस नंबर, डेट नंबर, जो डालना चाहते हैं हम इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद हम आइटम को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ क्वांटिटी और रेट डाल देना है। फिर दूसरा आइटम को सिलेक्ट करेंगे, एंटर एंटर से इसको सेव करेंगे। प्रिंट के लिए अल्ट पी प्रेस करेंगे, प्रिंट प्रीव्यू के लिए आई प्रेस करेंगे, तो हमारा प्रिंट प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके का हमारा प्रिंट यहाँ से निकलने वाला है। अगर आप चाहते हो कि डिस्पैच डिटेल, ऑर्डर डिटेल, ये चीज़ें सब वाउचर के अंदर ना आए तो आप एफ ट्वेल्व प्रेस करके इन ऑप्शन को नो कर सकते हो। तो जैसे ही इन ऑप्शन को नो करेंगे तो हमसे Sale Voucher के अंदर टैली डिटेल नहीं पूछेगा और हम सिंपल एंट्रीज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इस तरीके से हम Sale Voucher में एंट्रीज को रिकॉर्ड करते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ एक मैग्नेट की तरह MAGNET ACCOUNTING पर। Thank you so much.